नमस्कार दोस्तों, परमजीत सिंह कैली हाउस आयुर्वेदा से आज आपके सामने एक बार फिर, और आज की जो तारीख है वो तीन मार्च 2022 है। और ये जो फील्ड है ये मेरी खुद की फील्ड है, ये मेरा गेहूं का खेत है। और इस समय आप सबको पता है कि हमारी गेहूं की जो फसल है उसमें जो है अड़ या चेपा जिसको हम बोलते हैं वो लगभग जो है हर फसल में सभी के खेतों में आया हुआ है। तो दोस्तों हम इस अड़ को जो लोग ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं ख़ास तौर पर, ये वीडियो जो है मैं इस वीडियो के माध्यम से जो है उनके लिए मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ कि इस कीट को आप देखिए। ऑर्गेनिक फार्मिंग की जब भी बात आती है तो सबसे पहले एक बात आती है कि हमारे मित्र कीट। तो दोस्तों ये हमारे मित्र कीटों में से ही जो है एक प्रजाति है। ये अड़ जो है जिस खेत में है और जिसमें हमने pesticides का यूज़ नहीं किया है वहाँ पे आपको ये कीट जो है भरपूर मात्रा में जो है आपके पौधों पे आपको देखने को मिलेगा। और इसकी जो खुराक है वो अड़ है, ये अड़ को ही खाता है, चेपे को खाता है ये। तो अगर हम organic farming, safe food farming की तरफ अगर हम बढ़ रहे हैं तो ये आप इसकी एक्टिविटीज़ जो है इस तरह से देख सकते हैं। और ये जो है नेचर का जो एक तरीका है वो ये है कि ये इस तरीके से जो है हमारी फसल को कीटों से जो है वो प्रकृति उसे कंट्रोल करती है। तो इसका सीधा सीधा मकसद यही है, मतलब यही है कि अगर हमारी ज़मीन में इम्यूनिटी अच्छी होगी, हमारी पौधे की इम्यूनिटी अच्छी होगी, तो हम प्राकृतिक रूप से जो है अपने पौधों को सेव कर सकते हैं इंसेक्ट से और पेस्ट से, जितने भी इस तरह की ये चीज़ें हैं। तो ये उसका एक जो है आपके सामने जीता जागता जो है एक एग्जाम्पल है। देखिए दोस्तों, इस तरह से जो है ये कीट, ये बड़ी मेहनत से मैं इस वीडियो को तैयार कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से जो है कीटों का खात्मा कर रहे हैं। और इस तरह के जो है बहुत सारे कीट जो हैं प्रकृति के अंदर मौजूद हैं। जितने शाकाहारी कीट हैं उससे ज़्यादा मात्रा में जो है मांसाहारी कीट जो हैं वो आपको प्रकृति के अंदर मौजूद मिलेंगे। और जो मांसाहारी कीट हैं वो किसानों के मित्र हैं। ये आप देखिए किस तरह से जो है ये हमारी फसल को जो बर्बाद करने वाले कीट हैं ये उसको किस तरह से ख़त्म करते हैं। लेकिन जब हम अपनी फसल के ऊपर रासायनिक खादों का प्रयोग करते हैं, रासायनिक जो है pesticides का जब हम प्रयोग करते हैं तो उससे जो है जो हमारे शत्रु कीट हैं वो तो ख़त्म होते ही होते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो हमारे मित्र कीट हैं वो रासायनिक जो जहर जो है, pesticides जो हैं, वो हमारे मित्र कीटों को भी ख़त्म कर देते हैं, जिससे प्रकृति का जो संतुलन जो है वो बिगड़ता है और उसी का जो परिणाम है आज के समय में हमारा जो किसान जो परेशान है, उसका ये एक सबसे बड़ा जो है कारण है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको यही संदेश देना चाहता हूँ कि आप लोग अपनी ज़मीन की इम्यूनिटी को बढ़ाएँ और उसके साथ अपने पौधे की इम्यूनिटी को बढ़ाएँ। जब ये दोनों काम हो जाएंगे तो आपको बहुत सारे चैलेंज जो हैं प्रकृति अपने आप ख़त्म करना शुरू कर देगी। ये आप देख रहे हैं लाइव, और इस तरह के बहुत सारे कीट जो हैं मेरे खेत में हैं।